मज़े कि आपको बात बताता हूं जिस हमने नेशनल हाइवे पे लेंड किया था वो कोई 15 से कंड चला उसके बाद को हाइवे खत्म हो गया तो आगे चलके कुछ नया देखते हैं तो गाइस अभी मैं आपको दसाना चलूँ कि हम जा रहे हैं एक नई लोकेशन कर तो मैंने सुचा कि यहां का माहूल भी आपको सारा कुछ दिखा दिया है तो मैंने सुचा कि अभी अपने सुचा थोड़ा अपने गाउं से बाहर निकल कर कुछ अच्छा दिखाएं देखते हैं वो अच्छा माहूल किस तरह होगा आप हमारे साथ रहेगा हमें सुरज निकलने से पहले ही जाना था लेकिन कुछ मसला थे इसलिए थोड़े हमी लेट हो गई है सो अभी तकरीबन दस बज रहे हैं यानिके गर्मी भी बहुत है लेकिन फिर भी चलो भाई आपको कुछ कि नया दिखाते हैं सो आपकी खातर कोई मसला नहीं अगर कोई बाई हमारे चैनल पर नया है तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब कर दे और बेल लाइक को दबाह के आल पर क्लिक कर दे ताकि आने वाले जो वीडियो यह आपके पास बासाइन से पहुचती रहे आप देख सकते हैं फाइल ली हम नेशनल हाइवे पर पहुच गए हैं तो आगे चलगे हम आपको सारा कुछ मावल दिखाते हैं थोड़ा दो मिल्ट इंकदार करना यार आपको बात बताता हूं जिस हमने नेशनल हाइवे पर लैंड किया था वो कोई पंदरा से कंड चला उसके बाद को हाइवे खत्म हो गया तो आगे चलके कुछ नया देखते हैं अभी हमने यहां पर बोरिंग पर आखे तो आप अपना भूत वोत दो एग्रहाएं इस हाइवे फिलेंड करें यह अड़ा है तो ओग है हिएए हम थार्त हिए सब्सक्राइब करें अपने गाउं पहुच गए हैं सो हमने सोचा आज की विलोग में कुछ नया करते हैं मुझे लग नहीं रहा है सादक है. मैंने किष्दिंग करते के कांद 물Trip को नया करते हैं और वाफसी आने पर में कुछ रिकार्ड करता लेकिन खूप ईतनी ती और यानि दिन भी गरम था तो यानिफे जो पिछेला बेगरांड था वो अच्छी तरह से किलियर नहीं आ रहा था तो मैंने फिर मैंने सोचा कि भाई अभी इसको यहीं पर खतम करते हैं बाकी जो हाल हवाले वो हम आपको शाम को देंगे क्योंकि अभी तक्रीबन पांच बच कर चालिस मिनट होए हैं तो अभी यान मैं आपको डसाता चलूँ अच्छा तो गाल एडसानी है अगर फिल फरस हमारी वीडियो सामने आ जाती है तो आप उसे बीच में छोड़ा ना करें वीडियो को कम्पीट देखा करें यह आपकी बड़ी महरबानी होगी और आज का जो विलाग था यह इतना ही था उमीद कर करता हूं कि आज का विलाग भी आपको पसंद आया होगा इंशाला हम जल्दी मिलेंगे एक दूसरी वीडियो पर तब तक के लिए अपना डेर सारा ख्याल रखना अल्ला हाफिस और थोड़ा बहुत मेरा भी ख्याल रखना वाकी आप समझ रहे होंगे